नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल कर आई है कि लंबे समय के बाद केंद्रीय कर्मचारियों के लिए आ गई है राहत भरी खबर। लंबे समय से केंद्रीय कर्मचारी जो 18 महीने के बकाया डीए एरियर का इंतजार कर रहे थे, उनके लिए सरकार ने डीए एरियर पर दे दी है नई ताज़ा अपडेट। तो दोस्तों, हम आपको सब डिटेल में बताएंगे कि सरकार 18 महीने के बकाया डीए एरियर का पैसा कब कर्मचारियों के खाते में डालने जा रही है। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितने भी न्यूज़ आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँच के। तो करते वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, दिवाली पर बीत चुका है जिस पर केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशन भोगियों को काफ़ी उम्मीदें थी। लंबे समय से चर्चा हो रही थी कि मोदी सरकार केंद्रीय कर्मचारियों को अटका पड़ा डीए एरियर का पैसा खाते में डाल सकती है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। दोस्तों, अब माना जा रहा है कि देश भर में अगले साल 2024 के लिए लोकसभा चुनाव होने हैं, जिससे पहले कर्मचारियों को लुभाने के लिए खजाने का पिटारा खोला जा सकता है। सरकार अटका पड़ा 18 महीने के बकाया डीए एरियर का पैसा कर्मचारियों के अकाउंट में डाल सकती है, जिससे कर्मचारियों के खाते में मोटी रकम आएगी। यह राशि महंगाई के दौर में किसी बूस्टर डोज की तरह साबित होगी, जो कर्मचारियों को बड़ी मदद प्रदान करेगी। दोस्तों, केंद्र की मोदी सरकार 18 महीने के बकाया डीए एरियर को जल्द ही कर्मचारियों के खाते में डालने पर विचार कर रही है, जिसकी चर्चा है कि कितनी रकम आएगी। दोस्तों, सरकार ने 1 जनवरी 2020 से 30 जून 2021 तक का डीए एरियर का पैसा कर्मचारियों को नहीं दिया, जिसके बाद कर्मचारी वर्ग लगातार इसकी मांग कर रहे हैं। उच्च लेवल के कर्मचारी के खाते में करीब दो लाख अठारह हजार रुपये की रकम ट्रांसफर की जा सकती है, जिससे बम्पर फायदा होना तय माना जा रहा है। दोस्तों, इसका फायदा करीब 1 करोड़ से ज़्यादा केंद्रीय कर्मचारी और पेंशन भोगियों को होगा, जिससे कर्मचारियों की मौज आना तो बिल्कुल तय है। दोस्तों, केंद्र सरकार कर्मचारियों को डबल खुशखबरी दे सकती है, जिसके महंगाई भत्ते पर भी बड़ा फैसला लिया जा सकता है। माना जा रहा है कि सरकार फिटमेंट फैक्टर में भी तगड़ा इजाफा कर सकती है, जिसके बाद उनकी सैलरी में ज़बरदस्त इजाफा होगा। फिटमेंट फैक्टर को 2.57 से बढ़ाकर 3.68% किया जा सकता है, जो एक बहुत बड़ा इजाफा होगा। इसके बाद बेसिक सैलरी में भी ठीक-ठाक इजाफा देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।